हिस्ट्री के इस चैप्टर में आज हम जो टॉपिक ले रहे हैं, वो है the idea of nationalism in Europe. History का ये जो चैप्टर है, जिसमें हम यूरोप में Nationalism को देख रहे हैं और जो डिस्कस हमने लास्ट वीडियो में इसके फ़िज़िकल लोकेशन को देखकर किया था, अब हम इसको आगे डिस्कस करना शुरू करते हैं। यूरोप में एटीन्थ सेंचुरी में जिस तरह की सिचुएशन थी, उस सिचुएशन को देखकर कभी नहीं लगता था कि यूरोप कभी यूनाइट होगा या यूरोप में कभी नेशन स्टेट बनेंगे, लेकिन मिडिल क्लास की एंट्री ने वो सब कुछ पॉसिबल कर दिया। अब हम इसमें यानी इस वीडियो में आगे देख रहे हैं कि यूरोप में ऐसा कौन सा किंगडम था या कौन सा ऐसा स्टेट था जहाँ पे सबसे पहले Nationalism की फीलिंग्स जो थी वो क्रिएट हुई थी। तो यहाँ पर हम सबसे पहला किंगडम जो ले रहे हैं वो है फ्रेंच। फ्रेंच में जो रिवॉल्यूशन हुआ था वो यूरोप में सबसे पहला रिवॉल्यूशन था जिसने कि Nationalism की फीलिंग्स को क्रिएट किया था। French revolution जो हुआ था ये हुआ था 1789 में। किसके अगेंस्ट में हुआ था? ये हुआ था लुइस सिक्सटीन्थ के अगेंस्ट में। और किसने किया था? फ्रेंच सिटीजन ने। लुइस सिक्सटीन्थ जो बर्बन डायनेस्टी का रूलर था, एब्सोल्यूट मोनार्क था, फ़र्स्ट और सेकंड स्टेट के क्लोज में था, थर्ड स्टेट को वो एक्सप्लॉइट करता था। ये सारी चीज French revolution में हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ी थी। यहाँ पर जब ये रिवॉल्यूशन हुआ तो इसके बाद लुइस सिक्सटीन्थ ने अपनी सारी पावर किसे दे दी थी? फ्रेंच सिटीजन को। उसके बाद फ्रेंच सिटीजन जो थे वो आ, सुप्रीम हो गए थे, उनको सारे राइट्स मिलने लगे थे। लेकिन यहाँ पर हम जो बात कर रहे हैं वो बात ये कर रहे हैं कि फ्रांस में जो रिवॉल्यूशन हुए थे, ये जो रिवॉल्यूशन हुआ था 1789 में, इस रिवॉल्यूशन को जिसने किया था, जो revolutionaries थे, उन्होंने कौन-कौन से मेथड यूज किए थे ताकि लुइस सिक्सटीन्थ इसमें हार जाए और सारी पावर फ्रेंच सिटीजन को मिल जाए। तो उन्होंने कौन-कौन सी डिमांड्स लेकर इस रिवॉल्यूशन को आगे बढ़ाया था। तो यहाँ पर हम डिमांड्स की अगर बात करें तो डिमांड्स में सबसे पहले जो फ्रेंच सिटीजन की थी डिमांड्स, जो revolutionaries थे उनकी डिमांड थी, उनकी डिमांड फर्स्ट तो ये थी इक्वल राइट्स।
सबको इक्वल राइट्स मिलने चाहिए, क्योंकि फ्रांस जो एक कंट्री है वो सबकी मदरलैंड है, जिस तरह से लुइस की है उसी तरह से फ्रेंच सिटीजन की भी है। दूसरी चीज, उन्होंने कुछ रिफॉर्म जो एक्सेप्ट करे थे अपने नेशन के नाम पर, तो यहाँ पर इन्होंने सेकंड हम डिमांड करेंगे यूनाइट, यूनाइट नेशन की। अपने नेशन को यूनाइट करने के लिए उन्होंने एक सिंगल फ्लैग, एक अपनी खुद की कॉमन हिस्ट्री, खुद की लैंग्वेज, खुद की कल्चर को आगे प्रमोट किया था। इसके अलावा उन्होंने स्टेट जनरल को हटाने की डिमांड करी थी, इसकी जगह जनरल असेंबली को सेटअप करने की डिमांड की थी। इसके बाद हम नेक्स्ट जो डिमांड की बात कर रहे हैं वो है सेंट्रलाइज्ड, सेंट्रलाइज्ड सिस्टम। इसका मतलब है जो सिस्टम पूरे फ्रांस में चले, एक जैसा सिस्टम। एक जैसे सिस्टम का मतलब है कॉमन लॉज होने चाहिए, एक जैसे कानून होने चाहिए, एक जैसा वेट होना चाहिए पूरे फ्रांस में, एक जैसा मेजर सिस्टम नापने तोलने का जो सिस्टम है वो भी सेम होना चाहिए, एक जैसी लैंग्वेज होनी चाहिए, ये सारी चीज सेंट्रलाइज्ड होनी चाहिए। और लास्ट फाइनली उनको फ्रीडम चाहिए थी। किससे फ्रीडम चाहिए थी? डेस्पोटिज्म से। डेस्पोटिज्म का मतलब होता है कि कुछ लोग जो रूल करते हैं एक कंट्री पर। डेस्पोटिज्म एक एब्सोल्यूट इंडिविजुअल भी हो सकते हैं ये, और या फिर पांच सात लोगों का एक ग्रुप भी हो सकता है जो रॉयल फैमिली से बिलोंग करते हैं, जो पूरे कंट्री को कंट्रोल करते हैं। ऐसे सिस्टम को अबॉलिश किया जाए। तो French Revolution में मेन डिमांड्स ये थी, इन डिमांड्स को लेके ही रिवोल्यूशन किया था। इस रिवोल्यूशन में उन्हें सक्सेस मिली और सक्सेस के बाद लुई सिक्सटीन्थ ने सारी पावर फ्रेंच सिटीजन को दे दी। ठीक है, तो सबसे पहले यूरोप में, फ्रांस में ये एक रिवोल्यूशन होने के साथ Nationalism का आइडिया जो था वो क्रिएट हुआ। अब हम नेक्स्ट पॉइंट में आते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है इसका इंपैक्ट। इतना बड़ा रिवोल्यूशन यूरोप में हुआ, फ्रांस में हुआ, तो उसके कुछ इंपैक्ट जरूर पड़े होंगे। अब ये इंपैक्ट क्या थे वो हमें देखने हैं। सबसे पहला इंपैक्ट तो ये पड़ा कि फ्रांस के आसपास जितने भी किंगडम्स थे, लाइक हॉलैंड था, बेल्जियम था, स्विट्जरलैंड था, इटली था, इन सब में Jacobin club खुलने लगे। अब ये Jacobin club क्या थे? Jacobin club वो ऑर्गेनाइजेशन हुआ करते थे जो कि डिस्कस करने के लिए यूज होते थे। Jacobin club women के अलग होते थे, वर्कर्स के अलग होते थे, एजुकेटेड लोगों के अलग होते थे। ये सारे लोग मिलकर अपनी प्रॉब्लम्स को डिस्कस करते थे या फिर मोनार्क को क्रिटिसाइज करते थे। तो इस तरह से ये Jacobin club जो थे ये कहाँ से इंस्पायर हुए थे? फ्रांस के रिवोल्यूशन से स्टार्ट हुए थे और फ्रांस के बाकी के किंगडम में भी ऐसे Jacobin club अपने आप सेटअप होने लगे थे। दूसरी चीज, दूसरा जो इंपैक्ट हुआ था वो था harbinger of, harbinger of liberty. अगर हम लिबर्टी की बात करें तो सिंपल मीनिंग में हम इसे बोलते हैं फ्रीडम। ये फ्रीडम कौन लेकर आया था? ये फ्रीडम लेकर आया था Napoleon. Napoleon की यदि हम स्टोरी देखें तो वो फ्रांस से ही शुरू होती है। फ्रांस में जब लुइस सिक्सटीन्थ ने अपनी पावर को फ्रेंच सिटीजन को दे दिया था तो फ्रांस में नेशनल असेंबली को सारी पावर मिल गई थी, लेकिन नेशनल असेंबली ज्यादा टाइम तक नहीं चली और उसकी जगह कन्वेंशन आ गया था। कन्वेंशन की भी कुछ अपने लूपहोल्स थे, उसकी भी कुछ वीकनेस थी, जिसका फायदा डायरेक्टरी ने उठाया। डायरेक्टरी एक तरह का डेस्पोटिज्म था जिसमें पांच सात लोगों ने पूरे फ्रांस को कंट्रोल किया हुआ था। ये पांच सात जो लोग थे इनमें आपस में बहुत ज्यादा डिस्प्यूट था, जिसका मेनली और फाइनली फायदा किसने उठाया था? Napoleon ने। और Napoleon ने इस डायरेक्टरी सिस्टम को हटाकर फ्रांस को अपने कंट्रोल में कर लिया और फ्रांस में डिक्टेटरशिप इंपोज हो गई थी। अब उसका इंपैक्ट यहां पर पड़ रहा है, मीन्स पूरे यूरोप में पड़ रहा है। अब Napoleon को एक Harbinger की तरह सारे के सारे किंगडम्स जो थे वो रिस्पेक्ट करने लगे थे। Harbinger का मतलब होता है एज अ मसीहा, गॉड, मैसेंजर, ठीक है। तो यहां पर Napoleon को अप्रोच किया जाने लगा और Napoleon को अप्रोच कौन से किंगडम कर रहे थे? लाइक हॉलैंड, बेल्जियम, स्विट्जरलैंड और इटली। 1790s में उन्होंने Napoleon से अपनी आर्मी को अपने किंगडम में लाने को कहा ताकि वो अपने यहां से, अपने किंगडम से मोनार्क को हटा दे। और मोनार्क को हटाने के बाद, मोनार्क को हटाने के बाद वो चाहते थे कि Napoleon ही उनके एडमिनिस्ट्रेशन को संभाले, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था कि Napoleon जो है वो अपने एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू हमारे किंगडम में डेवलपमेंट लाएगा। वही हमारा Harbinger है, वही हमारा मसीहा है, वही हमारा नेता है। तो यहाँ पर एज अ Harbinger Napoleon जो था वो लिबर्टी के लिए बहुत सारी आर्मी को यानी फ्रेंच आर्मी को बाकी किंगडम में भेजने लगा, बाकी के किंगडम उसे हेल्प करने लगे और वो सारे के सारे किंगडम धीरे-धीरे किसके कंट्रोल में आने लगे? फ्रांस के।
तो फ्रांस यानी नेपोलियन के, नेपोलियन धीरे धीरे यूरोप के कंट्री पर यानी यूरोप के स्टेट्स पर अपना रोल करने लगा, अपनी मोनोपोली, अपना कंट्रोल वहाँ पर इम्पोज करने लगा। इसके बाद जो भी किंगडम नेपोलियन के यानी फ्रांस के अंडर में आ जाता, वहीं पर तीसरे इंपैक्ट की बात कर रहे हैं, वहीं पर नेपोलियन का कोड लग जाता था। ये नेपोलियन कोड जो था, ये 1804 में फ्रांस में इम्पोज किया गया, क्योंकि फ्रांस में 1789 में तो रिवॉल्यूशन हुआ था, उसके बाद नेपोलियन ने बहुत जल्दी ही फ्रांस को कंट्रोल कर लिया और अपना नेपोलियन कोड वहाँ पर इम्पोज कर दिया। इसके बाद उसकी आर्मी जहाँ पर जाती थी, वहाँ पर मोनार्की को हटा दिया जाता था और वहाँ पर उस किंगडम को फ्रांस के अंडर में लिया जाता था। नेपोलियन उस पर रूल करता था और नेपोलियन कोड को वहाँ इम्पोज कर दिया जाता था। अब ये नेपोलियन कोड क्या है? एक्चुअली में नेपोलियन कोड में नेपोलियन ने काफ़ी सारे सुधार किए थे पूरे यूरोप को एक करने के लिए। ये जो रिफॉर्म थे, ये कौन कौन से थे, बहुत अच्छे से सुनना, ये बहुत इजी भी है और बहुत सही भी है यूरोप को मॉडर्नाइज बनाने के लिए। पहली चीज़ उसने कहा कि जो भी चीज़, जो भी टाइटल, जो भी प्रिविलेज बर्थ के बेस पर जिसे भी मिले है उसे हटाया जाए। तो यहाँ पर उसने बर्थ के बेस पर जो भी प्रिविलेज मिले थे उन्हें रिमूव किया गया, पहली चीज। दूसरी चीज, उसने प्रॉपर्टी को सेव किया। उसने कहा कि अगर आपके पास में प्रॉपर्टी है तो उसको कोई स्नैच नहीं कर सकता। तीसरी चीज उसने जो करी वो था फ्यूडल सिस्टम। फ्यूडल सिस्टम क्या होता है? जो सामंतवाद होते हैं, जो जागीरदार होते हैं या फिर जो जमींदार होते हैं, उनके सिस्टम को ही हटा दिया गया। नेक्स्ट उसने जो रिफॉर्म करा यानी जो कोड में था वो था फ्रीड फ्रॉम किससे? सर्फडम से। सर्फडम की बात हमने अभी अभी करी है। सर्फडम हमने लास्ट वीडियो में अच्छे से डिस्कस करा था। जो लैंड के स्लेव होते हैं उसे सर्फडम बोला जाता था। इन सर्फडम को लैंड के स्लेवरी से फ्री किया गया और उसके बाद इस कोड में लास्ट फाइनली चीज क्या आई? यूनिफॉर्म लॉज, यानी एक जैसे कानूनों का पालन पूरे यूरोप में होगा। जो जो नेपोलियन के अंडर में है उन स्टेट्स में एक जैसे कानून बनेंगे। तो यहाँ पर हमने एक बात बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। हमने लास्ट वीडियो में देखा था कि मिडिल क्लास ने एक डिमांड उठा, उठाई थी इकोनॉमिक लिबरलिज्म की।
वो क्लास ये चाहती थी इकोनॉमी सबकी एक होनी चाहिए, एक जैसी करेंसी यूज़ होनी चाहिए और एक जैसा वेट और मेजर का भी आ, मतलब तरीका या मेथड यूज़ होना चाहिए। ये डिमांड किसने पूरी करी? ये डिमांड पूरी करी नेपोलियन के कोड ने। नेपोलियन के कोड ने यूनिफॉर्म लॉज के अंडर में सारी करेंसी एक कर दी और वेट और मेजर्स के जो भी मेथड थे वो भी उसने एक कर दिए। और इसका आपको एग्जाम्पल जो लर्न करना है वो ये लर्न करना है कि नेपोलियन ने जर्मनी स्टेट्स को एक करा यानी यूनाइट करा और कम से कम 39 जर्मन स्टेट को मिलाकर एक कन्फेडरेशन ऑर्गेनाइजेशन बनाया था। ये कन्फेडरेशन जो था, ये एक ऑर्गेनाइजेशन था जिसमें 39 स्टेट्स इंक्लूड थे। सबकी अपनी अपनी लैंग्वेज, सबकी अपनी अपनी करेंसी थी और सबका अपना अपना वेट और मेजर का तरीका था। लेकिन नेपोलियन ने बाद में इस कन्फेडरेशन के 39 स्टेट में एक जैसी एक जैसी करेंसी को यूज़ करवाया और एक जैसा वेट और मेजर्स को यूज़ करवाया था। और यहाँ पर सबसे पहला जो एफर्ट्स किया था इसको एक करने का, यूनिफॉर्म लॉज का, वो किया था प्रूशिया ने। प्रूशिया एक किंगडम था जो किसके अंडर में था? नेपोलियन के था। प्रूशिया ने यहाँ पर कस्टम यूनियन एक ऑर्गेनाइजेशन सेटअप करा था जिसका नाम था जॉल वेरिन। ओके, ये नाम याद रखना, जॉल वेरिन का काम सिर्फ़ इतना था कि एक जैसी करेंसी और एक जैसे वेट और मेजर को यूज़ किया जाए। तो जॉल वेरिन ने अपना काम करते हुए उस समय जो यूरोप में थर्टी करेंसी चल रही थी उसको रिड्यूस करके कितनी करेंसी में काम करना शुरू करा? टू। तो थर्टी से करेंसी कितनी हो गई थी? टू हो गई थी। और वेट और मेजर के जो मेथड थे वो भी क्या थे? सेम हो गए थे। तो ये सारा काम किसने करवाया था? ये सारा काम करवाया था नेपोलियन ने। कब करवाया था? French revolution के बाद। और ये डिमांड मेनली किसकी थी? मिडिल क्लास की थी, जिसको पूरा किसने किया था? इसको पूरा किया था नेपोलियन ने। नेपोलियन ने ऐसा एक कन्फेडरेशन ऑर्गेनाइजेशन बनाया जिसमें 39 स्टेट्स में जो ट्रेडिंग होती थी उसमें बड़ी प्रॉब्लम्स आती थी। इस प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए प्रूशिया ने एक कस्टम यूनियन यानी एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया जिसका नाम था जॉल वेरिन। जॉल वेरिन का काम सिर्फ़ ये देखना था कि यूनिफॉर्म लॉज जो है वो इम्प्लीमेंट होने चाहिए और वो इम्प्लीमेंट हुए।
इस तरह से जो फ्रांस का इम्पैक्ट पड़ा था, वो तीन तरीके से पड़ा। ये कोड जो थे, वो यूरोप के बहुत सारे स्टेट्स में सेटल्ड हो गए थे। Napoleon को Harbinger माना जाने लगा था और बाकी के छोटे छोटे किंगडम्स में Jacobin club खुलने लगे थे। तो अब हम आगे देखते हैं कि Napoleon ने आगे क्या किया तो हम एज अ कंक्लूजन इसको हम डिस्कस करते हैं। अब हम इसको कंक्लूजन में देखें कि फाइनली Napoleon का कंक्लूजन क्या निकला। कंक्लूजन ये निकला कि शुरू शुरू में तो सारे जितने भी किंगडम्स थे वो Napoleon को Harbinger ही मानते थे, लेकिन धीरे धीरे उनको कुछ कुछ एक बातों से लगने लगा कि Napoleon उन्हें टॉर्चर कर रहा है, उन पर अपनी मोनोपोली बता रहा है, उन्हें दबा रहा है और यहाँ पर यानी पूरे यूरोप में डिक्टेटरशिप इम्पोज कर रहा है। ये बातें उन्हें कैसे लगी, क्या चीज उनको लगा? इसमें सबसे पहले आएँगे टैक्स, लगातार टैक्स बढ़ रहे थे। सेकंड चीज सेंसरशिप, तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है जो सेंसरशिप है वो लगातार बढ़ रही थी। और लास्ट में आएगा फोर्स्ड रिक्रूटमेंट। फोर्स रिक्रूटमेंट, यहाँ पर मेनली बात यह आएगी जो किंगडम, जिन किंगडम को Napoleon अपने अंडर में कर लेता कर लेता था, उसके यूथ को जबरदस्ती फोर्सली अपनी फ्रेंच आर्मी में अपॉइंट करता था, ताकि उसकी आर्मी क्या हो जाए, पावरफुल हो जाए और वो दूसरे किंगडम पर अटैक करके उसको अंडर में मिला ले। तो इस तरह से लास्ट फाइनली सबको रियलाइज हो गया कि ये जो है Napoleon वो कुछ और काम नहीं कर रहा, वो तो सिर्फ हमें टॉर्चर कर रहा है और हमारे ऊपर डिक्टेटरशिप थोप रहा है। ये चीज जल्द ही क्लियर हो गई। बाकी के किंगडम जो थे वो अवेयर हो गए, उन्हें लगने लगा अगर हमने Napoleon को नहीं रोका तो Napoleon धीरे धीरे पूरे यूरोप को अपने अंडर में कर लेगा और पूरे यूरोप में डिक्टेटरशिप हो जाएगी। ठीक है, तो इसको रोकने के लिए क्या किया गया, हम नेक्स्ट पॉइंट में उसको डिस्कस करते हैं। तो नेक्स्ट पॉइंट आएगा new conservatism. New conservatism. Napoleon को रोकने के लिए चार किंगडम एक हुए। ये चार किंगडम कौन कौन से थे? एक तो यूके, एक प्रुशिया, एक रशिया और एक ऑस्ट्रिया।
ये चारों जो किंगडम थे, इनको उस समय यूरोपियन गवर्नमेंट कहा गया। ठीक है, ये यूरोप की सरकार है जो कि नेपोलियन से हमें बचाएगी। यहाँ पर नेपोलियन के अगेंस्ट में इन चारों ने एक वॉर किया, जिसे 1815 का वाटरलू के नाम से वो पॉपुलर है। इस वाटरलू के वॉर में, यानी 1815 में नेपोलियन हार गया। हारने के बाद उसकी डेथ हो गई और यूरोप में फिर एक क्वेश्चन जनरेट हुआ कि अब सिस्टम कैसा होगा। अब सारे सिस्टम को बनाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी इस यूरोपियन गवर्नमेंट की थी, यानी इन चारों की थी। अब इन चारों ने मिलकर जो सिस्टम यूरोप के लिए बनाया वो कैसा था उसको हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि इन चारों ने वाटरलू के वॉर में नेपोलियन को हरा दिया था। तो अब कोई भी डिक्टेटर वहां नहीं था, कोई भी ऐसा मोनार्क वहां नहीं था। अब ये चारों के चारों पूरे यूरोप के लिए सिस्टम बना रहे हैं। अब देखो सिस्टम ये कैसे बना रहे हैं। सबसे पहले इन्होंने बर्बन डायनेस्टी को, ठीक है, सबसे पहले इन्होंने बर्बन डायनेस्टी को रिस्टोर किया। बर्बन डायनेस्टी ये वो डायनेस्टी थी जिसको कि नेपोलियन ने डिस्ट्रॉय कर दिया था। इसको वापस से सरवाइव करने का काम किसने करा? ये काम करा इन चारों यानी यूरोपियन गवर्नमेंट ने। दूसरी चीज, अब उन्होंने फ्रांस की बाउंड्री को क्या कर दिया? सील कर दिया। उसने कहा आगे इन फ्यूचर फ्रांस कभी दूसरे मतलब किंगडम पर कब्जा ना कर ले, उसे कंट्रोल ना कर ले, इसलिए फ्रांस को क्या हो जाना चाहिए? सील कर देना चाहिए। इसलिए इसकी बाउंड्री पर नीदरलैंड को और बेल्जियम को सेटअप कर दिया। इसके बाद इन्होंने नेक्स्ट जो सिस्टम करा उसमें जितने भी यूरोप में मोनार्कीज थे उन सारे सिस्टम को रिस्टोर कर दिया। It means जो भी राजा थे, जो भी रूलर थे, उनको पावर दे दी गई। और ये किसने दी? ईयू यानी यूरोपियन गवर्नमेंट ने। इसके बाद नेक्स्ट इनका स्टेप क्या था? वो था कन्फेडरेशन। कन्फेडरेशन की हमने बात करी थी। ये कन्फेडरेशन जो था ये एक ऑर्गेनाइजेशन था जो कि 39 स्टेट को मिलाकर नेपोलियन ने बनाया था। इसको इन्होंने टच नहीं किया। इसमें जो रूल्स रेगुलेशन नेपोलियन ने बनाए थे वही रूल्स रेगुलेशन फॉलो हो रहे थे। और लास्ट जो इस सिस्टम का काम था वो ये था कि ऑस्ट्रिया को, रशिया को, और प्रूशिया को स्ट्रॉन्ग बनाना। इन यूरोपियन गवर्नमेंट ने इन चारों, इन तीनों को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए ऑस्ट्रिया को तो इटली का पार्ट दे दिया, रशिया को पोलैंड दे दिया कि पोलैंड किसके अंडर में है, रशिया के, और प्रूशिया को क्या दे दिया, सैक्सनी का पार्ट। तो इसका मतलब है ये तीनों क्या बन गए, पावरफुल। इतना सिस्टम करने के बाद इस यूरोपियन गवर्नमेंट ने पूरी यूरोप को जब एड्रेस किया, जब मतलब संबोधित किया, तो ये कहा कि हम एक नया कंजर्वेटिज्म ला रहे हैं, हम मोनार्की सिस्टम नहीं ला रहे हैं, हम वो लुई सिक्सटीन्थ वाला मोनार्की सिस्टम लाने के फेवर में नहीं है। हम चाहते हैं मोनार्की सिस्टम के अंडर में बहुत सारा मॉडर्नाइजेशन हो, ऐसा मॉडर्नाइजेशन हो जो कि Napoleon ने किया था। ये राइट्स देना, यूनिफॉर्म लॉज लगाना, करेंसी को इकोनॉमिक लिबरल करना, ये सारी चीजें जो Napoleon ने की थी, हम भी उससे आगे बढ़कर करना चाहते हैं, लेकिन मोनार्क के अंडर में, ऐसा उन्होंने कहा। इसीलिए उनके कंजर्वेटिज्म को कहा गया न्यू कंजर्वेटिज्म। लेकिन जब उन्होंने अपने इस सिस्टम को इंट्रोड्यूस करवाया, पूरे यूरोप को बताया, ये सारी चीजें कही कि अब यूरोप इसी सिस्टम के अंडर में चलेगा, तो फाइनली इस सिस्टम से तीन बातें साफ हुई। पहली बात, एक तो अब यूरोप में किसकी मोनोपोली चलेगी, मोनार्क की। दूसरा, इस सिस्टम में किसी भी तरह का कोई भी क्रिटिसिज्म करने का अपॉर्चुनिटीज नहीं मिलेगी। तीसरा, जिसको भी जो भी कुछ कहना है वो सेंसर होगा, यानी पहले क्या लेनी पड़ेगी, परमिशन लेनी पड़ेगी, तो सेंसरशिप भी क्या हो रही है, बढ़ रही है। तो कुल मिलाकर इन्होंने, यानी जो ये यूरोपियन गवर्नमेंट थी जिनके ऊपर यूरोप की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी यूरोप Napoleon के बाद आई थी, इस रिस्पॉन्सिबिलिटी को इन्होंने सही तरीके से हैंडल नहीं किया। इन्होंने जो सिस्टम बनाया उस सिस्टम से मोनार्क की मोनोपोली होगी, उनको क्रिटिसाइज करने का कोई स्पेस नहीं दिया गया, सेंसरशिप बढ़ गई। अब ये सारा काम जहां से शुरू हुआ था वहीं पर ही लाकर इन लोगों ने यूरोप को खड़ा कर दिया। French revolution मोनार्क के अगेंस्ट में किया गया था, उसके बाद चेंजेस आने लगे, लगा कि यूरोप जो है वो डेमोक्रेटिक हो जाएगा, लेकिन इसी में ही Napoleon की डेथ हो गई, Napoleon चला गया। उसके बाद न्यू कंजर्वेटिज्म जो एक ये सिस्टम आया, ये न्यू कंजर्वेटिज्म जो सिस्टम था, ये वाली सारी चीजें कहां पर तय हुई थी? ये सारा सिस्टम तय हुआ था Vienna conference में।
ये हुआ था Vienna conference में, इसको बोला जाता है ट्रीटी ऑफ़ वियना। ओके, अब ये वियना कहाँ पर है? ये वियना है ऑस्ट्रिया में। ये ऑस्ट्रिया की कैपिटल है। ऑस्ट्रिया के उस समय चांसलर जो थे वो थे मेटरनिख। ओके, मेटरनिख ने इस कॉन्फ्रेंस को कंडक्ट करवाया था, मींस ऑर्गेनाइज करवाया था। पूरी लीडरशिप मेटरनिख ने ही की थी, वियना में की थी। इन सबको बुलाने का काम मेटरनिख ने किया था। इन सबको वियना में बुलाया गया जो कि ऑस्ट्रिया में था और ऑस्ट्रिया के चांसलर थे मेटरनिख। वहां पर बैठकर इन्होंने इस सिस्टम को बनाया। ये सिस्टम मोनार्की सिस्टम ही था जिसको कि इन्होंने न्यू कंजर्वेटिज्म का नाम दिया। तो यहाँ पर हमने इस चैप्टर के अंडर में काफ़ी सारे टॉपिक्स को क्लियर कराए, जिसमें हमने ये देखा कि यूरोप में पहला जो किंगडम था वो कौन सा था जहाँ पर रिवोल्यूशन हुआ था, वो था फ्रांस। फ्रांस का इम्पैक्ट बाकी पर कैसा पड़ा वो हमने देखा। इसमें हमने Napoleon के कामों को देखा। Napoleon एक डिक्टेटर जरूर था, लेकिन उसने यूरोप को मॉडर्नाइज किया था। उसने काफ़ी रिफॉर्म किए थे। सबसे बड़ा उसका रिफॉर्म जो था वो यूनिफॉर्म लॉस था। 39 कन्फेडरेशन जो उसने ऑर्गेनाइजेशन बनाया था और जो ज़ोलवेराइन बना था वो उसका सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन था। लेकिन 1815 में वो यूरोपियन गवर्नमेंट यानी इन चारों किंगडम के मिले जुले जो ऑर्गेनाइजेशन था इससे हार गया था। और उसके बाद इस यूरोपियन गवर्नमेंट ने इन सिस्टम को बनाया, इस सिस्टम को न्यू कंजर्वेटिज्म कहा, जिसको बनाने की जिम्मेदारी उनको मेटरनिख ने दी थी और मेटरनिख ने इस कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज वियना में करवाया था। और फाइनली यूरोप मोनार्क से शुरू हुआ और मोनार्क पर ही खत्म हुआ।